हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? तो चलो अप्रैल 2020 के current affairs की सीरीज को शुरू करते हैं, कंटिन्यू करते हैं। 2021 PRELIMS को टारगेट करते हुए हम लोग इस सीरीज को जो है वो कवर कर रहे हैं। यहाँ पर बात हो रही है national board for wild life के बारे में। तो देखो इसमें सिंपली सी चीज़ आपको यही ध्यान में रखना है कि ये एक स्टैट्यूटरी ऑर्गेनाइजेशन है और जो भी स्टैट्यूटरी ऑर्गेनाइजेशन होता है वो किसी कानून के द्वारा बनाया गया होता है। तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के द्वारा ये बनाया गया है। इसका काम जो है आपको सिर्फ ध्यान में रखना है, एडवाइस देने का काम है। किसको एडवाइस देती है? सेंट्रल गवर्नमेंट को देती है। अब देखो नेशनल वाइल्ड लाइफ बोर्ड है ये, national board for wild life, तो इसका काम यही होगा कि जितनी भी पॉलिसी सरकार बनाती है वाइल्ड लाइफ के कंजर्वेशन से रिलेटेड, उनके संरक्षण से रिलेटेड, तो उस पर एडवाइस देती है ये, राइट। और इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट चीज़ इसकी आप ध्यान में रखना कि हमारे जो प्राइम मिनिस्टर जो है वो इसके चेयरमैन हम लोग को देखने को मिलते हैं। और एक और छोटी सी इंपॉर्टेंट सी चीज़ है जिसको बहुत अच्छे से आपको ध्यान में रखना है, वो ये है कि ये जो, अ, नेशनल ये बोर्ड, ये वाइल्ड लाइफ की जो हमें देखने को मिलती है, national board for wild life, तो ये जो बोर्ड है बिना इसकी परमिशन के कोई भी नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, राइट, कोई भी नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के एरिया में ऑल्टरेशन नहीं किया जा सकता है, यानी कि कम या ज्यादा इस बोर्ड के बिना अप्रूवल के किसी भी नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बाउंड्रीज में ऑल्टरेशन नहीं किया जा सकता, कम ज्यादा नहीं किया जा सकता उसकी, उसको बाउंड्री को, राइट। तो ये चीज़ भी आप लोग को थोड़ी सी अच्छे से ध्यान में रखनी है। बाकी इसमें टोटल 47 मेंबर होते हैं, ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है, कौन एक्स ऑफिशियो है, कौन दूसरे मेंबर है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि प्राइम मिनिस्टर जो होते हैं वो उसके चेयरमैन हम लोग को देखने को मिलते हैं, मेनली ये चीज़ पूछी जाएगी, राइट। और जितने भी मामले होते हैं वाइल्ड लाइफ से रिलेटेड तो उसको रिव्यू करने का इसका काम होता है, और जो भी प्रोजेक्ट्स होते हैं national park wild life sanctuary के आजू बाजू तो उसको अप्रूव करने का भी इसका काम होता है, राइट। तो ये वाली चीज़ है। ये टॉपिक न्यूज़ में क्यों आया था? तो 701 किलोमीटर का एक हाईवे हम लोग को देखने को मिल रहा था। ये बेसिकली महाराष्ट्र समृद्धि महामार्ग हम लोग को देखने को मिलता है, जो कि मुंबई और नागपुर को कनेक्ट करता है, 700 किलोमीटर का, और 10 डिस्ट्रिक्ट, 26 तालुका, और ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है। और ये जो हाईवे है गाइस, तो ये 15 घंटे के सफ़र को 8 घंटे में रिड्यूस कर देगा। तो लॉकडाउन के समय पर इस हाईवे को बनाने के लिए फाइनल अप्रूवल जो है वो नेशनल वाइल्ड लाइफ बोर्ड ने जारी किया था वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू। तो इसलिए ये टॉपिक हमें न्यूज़ में देखने को मिला था। अब ये नेशनल वाइल्ड लाइफ बोर्ड इसके अंदर इन्वॉल्व हुई है, तो इसका मतलब है कि इसके आसपास कोई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हम लोग को देखने को मिल रही होगी। तो आपको ध्यान में रखना है कि इको सेंसिटिव जोन था यहाँ पर, राइट, जहां से ये हाईवे पास हो रहा है। और इको सेंसिटिव जोन क्या होते हैं गाइस? देखो जो भी नेशनल पार्क है, जो भी प्रोटेक्टेड जोन होते हैं, उसके 10 किलोमीटर के एरिया पर, 10 किलोमीटर के एरिया को इको सेंसिटिव जोन कहा जाता है। अब जरूरी नहीं कि हमेशा 10 किलोमीटर का एरिया हो, इससे ज्यादा भी एरिया बढ़ाया जा सकता है, वो डिपेंड करता है सरकार के नोटिफिकेशन के ऊपर। बट मिनिमम 10 किलोमीटर का एरिया तो हम लोग को इको सेंसिटिव जोन के पास देख, मतलब जोन का देखने को मिलता है, राइट। ये चीज बिल्कुल अच्छे से क्लियर रखो बिना किसी डाउट के। और यहां पर हम लोग को क्या देखने को मिल रही है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का करंज सोहल ब्लैक बक और कातेमपुरन काते पुरना, तो ये हम लोग को वाइल्ड लाइफ सेंचुरी देखने को मिल रही है, राइट। तो इसलिए इसी के पास से होकर गुजर रही है और साथ ही साथ हम लोग को तंसा लेक सेंचुरी भी यहाँ पर देखने को मिल रही है, राइट। तो इसलिए इससे जो है वो अप्रूवल मांगा था। अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था ना कि ये जो बोर्ड है ये बिना इसके अप्रूवल के कोई भी प्रोजेक्ट्स वगैरह जो है वो शुरू नहीं हो सकते। अब यूनाइटेड नेशन पीस कीपिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट बॉडी है यूनाइटेड नेशन की, शांति बरकरार रखने के लिए ये बॉडी जो है वो काम करती है, यूनाइटेड नेशन के अंडर ये हमें देखने को मिलती है। तो यूनाइटेड नेशन पीस कीपिंग एक जॉइंट एफर्ट है डिपार्टमेंट ऑफ पीस ऑपरेशन और डिपार्टमेंट ऑफ ऑपरेशनल सपोर्ट का, राइट। और हर एक पीस कीपिंग मिशन जो है वो security council, United Nation Security Council authorise करती है, याद रखिएगा, राइट। और इसके अलावा फाइनेंशियल रिसोर्सेज जो United Nation peace keeping operations के आते हैं तो वो यूनाइटेड नेशन की जो मेंबर कंट्रीज होती हैं वो डोनेशन देती हैं, उनकी कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है बेसिकली एक प्रकार की, राइट। और according to United Nation charter हर एक मेंबर स्टेट जो होता है वो लीगली ऑब्लिगेट होता है कि उसे अपना रिस्पेक्टिव शेयर जो है वो पे करना पड़ता है, यानी कि जिस, जिस, जितना उसका डोनेशन होता है उसे वो देना ही पड़ता है। तो ये लीगली ऑब्लिगेशन हम लोग को हर एक मेंबर स्टेट्स के ऊपर देखने को मिलती है। यूनाइटेड नेशन पीस कीपर जो होते हैं गाइस, ब्लू कलर के हेलमेट पहनते हैं, इसलिए इन्हें ब्लू हेलमेट्स या फिर ब्लू बेरेट्स के नाम से भी जो है वो रेफर किया जाता है, जाना जाता है यूनाइटेड नेशन पीस कीपर्स को, राइट। लाइट ब्लू कलर का इनका हेलमेट हम लोग को देखने को मिलता है। इसमें सोल्जर होते हैं, पुलिस ऑफिसर्स भी होते हैं, सिविलियंस भी होते हैं, कई बार शामिल किया जाता है। तो इसके अंदर जो मेंबर कंट्रीज होती है ना, जैसे कि इंडिया है, हमारे यहाँ पे, हमारे यहाँ के सोल्जर्स भी गए हैं, पुलिस फोर्स से अथॉरिटीज भी हम लोगों ने भेजी है United Nation peace keeping mission में, राइट। तो ये चीज़ हम लोग को देखने को मिलती है। और कंट्री जो है वो वॉलंटरी बेसिस पर अपनी खुद की इच्छा पर जो है ये अब फोर्सेस को भेजती हैं, राइट। तो ये चीज़ भी आप लोग को थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। सिविलियन स्टाफ जो होता है पीस ऑपरेशन का, उसमें इंटरनेशनल सिविल सर्वेंट्स हम लोग को देखने को मिलते हैं, जैसे कि कई बार इंडियन फॉरेन सर्विसेज के ऑफिसर्स भी इसके अंदर शामिल हो जाते हैं कई बार, राइट। और इसके अलावा इनको रिक्रूट और डिप्लॉय किया जाता है यूनाइटेड नेशन सेक्रेटेरिएट के द्वारा। क्या आप मुझे बताएंगे यूनाइटेड नेशन का सेक्रेटेरिएट है कहां पर? नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताएं। और यूनाइटेड नेशन के चीफ कौन है? एंटोनियो गुटेरेस। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, इनके चीफ एंटोनियो गुटेरेस, इन्होंने सस्पेंड किया है कि अ, किसी भी प्रकार से ये पीस कीपर जो है वो रोट-, मतलब इनका रोटेशन नहीं होगा, इनको डिप्लॉय जो है वो नहीं किया जाएगा एटलीस्ट जून 30 तक, क्योंकि ऑब्वियसली बात है कोरोना वायरस के फैलने का या ट्रांसमिट होने का डर था कि क्या पता पीस कीपर के थ्रू कोरोना वायरस जो है वो फैल जाए। एक और मैं चीज आपको बताता हूँ, देखो 1918 के समय पर हम लोग को एक पेंडेमिक देखने को मिली थी, इन्फ्लुएंजा पेंडेमिक, एक महामारी हम लोग को देखने को मिली थी। तो इस महा, ये महामारी इंडिया के अंदर जो है वो सोल्जर्स के थ्रू आ गई थी, राइट। जो इंडियन सोल्जर जो थे, जो तैनात थे, जिनको भेजा गया था ब्रिटिश अथॉरिटी के द्वारा, तो वो जब वापस आए थे इंडिया के अंदर, राइट, आफ्टर वॉर, तो, अ, उसके बाद हमें देखने को मिला था कि, अ, ये इंडिया में जो है वो इन्फ्लुएंजा ये फैल गया था, ये पेंडेमिक जो है वो हम लोग को देखने को मिली थी। तो ये वाली चीज थी जिसके बारे में आप लोग को थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए। अब देखिए guys, Indian Council for Cultural Relation ICCR की बात हो रही है, तो 1950 में इसका गठन हुआ था। किसके द्वारा? मौलाना अब्दुल कलाम आजाद के द्वारा। क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि इंडिया के पहले, इंडिपेंडेंट इंडिया के पहले एजुकेशन मिनिस्टर कौन थे? मौलाना अब्दुल कलाम आजाद। तो इन्होंने आईसीसीआर का गठन किया था। ये एक ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन है, इसे रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है international day of yoga. अब बताओ अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस कब मनाया जाता है? तो 21 जून, 21 जून आपको ध्यान में रखना है, अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस मनाया जाता है। तो ये जो सेलिब्रेट किया जाता है इंडियन मिशन या इंडियन पोस्ट्स के द्वारा, जो अब्रॉड में पोस्टेड हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, जो अथॉरिटीज हमारी, तो वो international day for, uh, day of yoga जो है वो सेलिब्रेट करती है। तो उनकी म-, मदद करने के लिए आईसीसीआर को जो है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है। आईसीसीआर का सेवेंटिएथ फाउंडेशन डे 9 अप्रैल को हमें देखने को मिला था। आईसीसीआर का ऑब्जेक्टिव क्या है? तो actively participate in formulation and implementation of policies and programmes pertaining to India's external cultural relation. तो अब्रॉड में जो हमारे कल्चरल रिलेशन जो होते हैं ना, यानी कि इंडिया के कल्चर अब्रॉड में जो प्रमोट किए जाते हैं और दूसरी कंट्रीज के कल्चर्स के साथ एक रिलेशन जो है वो क्रिएट किया जाता है, तो उसमें ये एक्टिवली पार्टिसिपेट करती है आईसीसीआर और मजबूत बनाती है कल्चरल रिलेशन को, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग डेवलप करती है इंडिया के बीच में और दूसरी कंट्रीज के बीच में, और प्रमोट करती है कल्चरल एक्सचेंजेस को, राइट। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। और इंपॉर्टेंट अवार्ड जो आईसीसीआर द्वारा दिए जाते हैं ये है distinguished Indologist award, world Sanskrit award, Gisela Bonn award. अब देखिए एसेंशियल कमोडिटी एक्ट 1955 की यहां पर बात हो रही है, तो इस कानून को बनाया गया है कि कोई भी व्यक्ति एसेंशियल कमोडिटीज जो होती हैं, जो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो नोटिफाई करती है, बताती है, तो उसकी जो है वो होर्डिंग नहीं करना है, मतलब कि उसको जमा करके अपने पास नहीं रखना है, उसकी जमाखोरी नहीं होनी चाहिए, राइट। तो इस पर जो इस चीज को जो है वो प्रिवेंट करने का काम करती है और इंश्योर करती है कि इस प्रकार की जो एसेंशियल कमोडिटीज है वो टाइम पर लोगों तक जो है वो पहुंचे, जिससे कि लोगों की लाइफ अफेक्ट नहीं होनी चाहिए। इसके अंदर फूड स्टफ इंक्लूड होता है, दवाइयां इंक्लूडेड होती हैं, फ्यूल, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स और भी काफी सारे प्रोडक्ट्स इसमें इंक्लूड हो सकते हैं। तो स्टेट्स ने कहा है कि लागू कर दो एसेंशियल कमोडिटी एक्ट 1955 को, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स को कहा है, जिससे कि स्मूथ सप्लाई जो है वो एसेंशियल आइटम का फेयर प्राइस पर कंट्री में मिल सके। क्योंकि क्या होता है कि लोग बाग जो है वो संकट के समय पे कुछ लोग प्रॉफिट कमाने के लिए क्या करते हैं, जमाखोरी कर लेते हैं, आ, मतलब कुछ प्रोडक्ट्स वगैरह जो है वो अपने पास स्टोर करके रख लेते हैं, फिर जैसे ही उसके प्राइस हाई होते हैं या फिर डिमांड हाई होती है, राइट, सप्लाई नहीं है, डिमांड हाई है, तो ब्लैक मार्केटिंग उसकी हमें देखने को मिलती है। तो ये, ये सब चीज़ें हैं। और ड्रग्स के केसेस में कितना हुआ, ये कितने सारे ड्रग्स हैं, अभी कोरोना वायरस के समय पर कितनी हम लोग को इसमें जमाखोरियां देखने को मिली थी। तो ये कुछ चीज़ें हैं, आप थोड़ी सी ध्यान में रखना। और एक चीज़ ये याद रखना कि एसेंशियल कमोडिटी एक्ट जो है गाइस, इसके तहत हमें देखने को मिलता है कि कोई भी व्यक्ति अगर इसका पालन नहीं करता है इस कानून का, तो 7 साल की सजा और फाइन या फिर दोनों उसको हो सकता है। तो ये चीज भी आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है, राइट। और स्टेट जो है गाइस अब ऑर्डर नोटिफाई कर सकते हैं एसेंशियल कमोडिटी एक्ट 1955 के तहत बिना सेंट्रल गवर्नमेंट से परमिशन लिए, राइट, 30 जून 2020 तक। तो ये वाला भी एक चीज जो है वो सामने रख दी गई थी, जिससे कि स्टेट जो है वो अपनी स्टेट में अगर उनको लगता है कि कोई एसेंशियल प्रोडक्ट है तो वो नोटिफिकेशन से उस, उसको जो है वो लागू कर सकते हैं, उसको एसेंशियल कमोडिटीज में जो है वो शामिल कर सकते हैं, राइट। और सामने वाले व्यक्ति को बुक किया जा सकता है prevention of black marketing and maintenance of supplies of essential commodity act 1980 के तहत।
फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, इसकी बात करेंगे इस वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। तो फूड कॉर्पोरेशन एक्ट 1964 आपको ध्यान में रखना है, इसके तहत एफसीआई को सेटअप किया गया है और effective price support operation to safeguard the interest of farmers, farmers के इंटरेस्ट को सेफगार्ड करने के पर्पस के लिए ये, अ, एफसीआई हमें देखने को मिलती है, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया। देखो फार्मर से जो होते हैं वो मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे, राइट, ये, अ, प्र-, अ, जो वो खरीद लेती है, राशन खरीद लेती है, राइट, ग्रेन्स खरीद लेती है और फिर उसे पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम पर ये ट्रांसफर कर देती है, जहां पर फेयर प्राइस शॉप के थ्रू या फिर राशन शॉप के थ्रू और नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 के थ्रू जो है ये प्रोडक्ट्स जो होते हैं 1 रुपए, 2 रुपए, 3 रुपए पर केजी के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट कर दिए जाते हैं। गवर्नमेंट ने डायरेक्शन दिए थे एफसीआई को कि एफसीआई जो है वो वीट और राइस, गेहूं और चावल जो है वो एनजीओ को प्रोवाइड कराएं और फूड ग्रेन जो है ये प्रोवाइड किए जाएं open market sale scheme rates के तहत और बिना किसी ई ऑक्शन प्रोसेस के थ्रू, मतलब कि कोई नीलामी नहीं होनी चाहिए, directly open market sale scheme rate जो है उसके तहत ये, अ, प्रोडक्ट जो है वो दिए जाने चाहिए। तो आपसे ओपन मार्केट सेल स्कीम भी पूछी जा सकती है। इस, इसका मतलब होता है कि फूड ग्रेन जो होते हैं वो सरकार या सरकारी एजेंसी जो होती हैं वो सेल करती हैं और प्री डिटरमाइंड, पहले से निर्धारित प्राइस के आधार पर किए जाते हैं, राइट। आई गॉट की बात करें, इंटीग्रेटेड गवर्नमेंट ऑनलाइन ट्रेनिंग हमें देखने को मिलती है, तो department of personnel and training ने लॉन्च किया ये online training platform, uh, corona virus से लड़ने के लिए और इसके अंदर ट्रेनिंग प्रोवाइड की जा रही है डॉक्टर्स को, नर्सेस को, राइट, अ, पैरामेडिक्स, हाइजीन वर्कर्स को, अ, टेक्नीशियन को, ऑक्सिलरी नर्सिंग मिडवाइफ्स को, सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के ऑफिसर, ऑफिसर्स को, तो इनको ट्रेनिंग दी जा रही है कि कैसे जो है ये पेंडेमिक से लड़ सकते हैं। और इसमें ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट मिनिस्ट्री, मतलब कि एजुकेशन मिनिस्ट्री जो है गाइस, अ, उसकी दीक्षा प्लेटफॉर्म हमें देखने को मिल रहा है, तो उसमें ये ट्रेनिंग जो है वो प्रोवाइड की जा रही है। और प्लेटफॉर्म जो है गाइस ये 9 कोर्सेज आज की रेट में ऑफर करता है, जैसे कि basics of Covid, ICU care और ventilation management, clinical management, infection prevention through PPE, infection control and prevention, तो इस प्रकार की क्वारंटीन और आइसोलेशन, तो ऐसे कोर्सेज इसके अंदर है जिसमें ट्रेनिंग जो है वो फ्रंटलाइन वर्कर्स को दी जा रही है। और दीक्षा पोर्टल की भी बात कर लेते हैं, तो Diksha, Diksha portal ministry of education का एक इनिशिएटिव हम लोग को देखने को मिलता है जो कि डिजिटल प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराता है टीचर्स को, कि टीचर जो है वो और मतलब, मतलब और डिजिटल अपनी लाइफस्टाइल जो है वो बना सकें। तो ये चीज हमें देखने को मिलती है। दीक्षा पोर्टल लॉन्च किया गया है national digital infrastructure for our teacher. तो दीक्षा पोर्टल की बात आती है तो आपको तुरंत क्लिक होना चाहिए कि टीचर्स के लिए ये प्लेटफॉर्म है और अभी इसी प्लेटफॉर्म का यूज करते हुए फ्रंटलाइन वर्कर्स को ट्रेनिंग दी जा रही है। और टीचर जो होती हैं वो यहाँ पर, टीचर जितने भी होते हैं वो यहाँ पर सीखते हैं और अपने आप को ट्रेन करते हैं, राइट, जो भी रिसोर्सेज वगैरह मौजूद रहते हैं तो उनको ट्रेनिंग जो है वो मिल जाती है, स्किल्स वगैरह अपग्रेड होती है टीचर्स वगैरह की।
अब देखिए मधुबन गाजर का बायोफोर्टिफिकेशन हमें देखने को मिल रहा है। आप कहीं पर भी बायोफोर्टिफिकेशन शब्द सुने आपको तुरंत क्लिक होना चाहिए कि क्रॉप में ब्रीडिंग के थ्रू एक्स्ट्रा न्यूट्रिशन जो है वो डाल दिए जाते हैं, यानी कि एक क्रॉप है उसमें एक्स्ट्रा न्यूट्रिशन डाल दिए जाते हैं, जैसे कि राइस फोर्टिफिकेशन, वीट फोर्टिफिकेशन, इसकी बहुत चीज आती है। जैसे कि चावल है, अब चावल में कार्बोहाइड्रेट्स के अलावा और कुछ नहीं हम लोग को देखने को मिलता है, तो उसमें एक्स्ट्रा न्यूट्रिएंट्स डाल दिए जाते हैं, आयरन वगैरह ये सब चीजें डाल दी जाती है, राइट, जिससे कि जो भी इसको खाए तो उनमें प्रॉपर न्यूट्रिशन जो है वो मिल जाए। अच्छा, इसके अलावा जेनेटिक इंजीनियरिंग के थ्रू ये चीज पॉसिबल हो पाती है और मधुबन गाजर जो हमें देखने को मिल रहा है ये गुजरात के फार्मर्स को काफी मदद करेंगे, राइट। ये गाजर जो होंगे वो काफी मतलब बीटा कैरोटीन में काफी हाई होंगे और आयरन कंटेंट इसमें काफी हाई हमें देखने को मिलेगा। ये वैरायटी मधुबन गाजर की जो है गाइस, ये गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान, वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश में पिछले तीन सालों से उग रही है, राइट, यानी कि कल्टीवेट किया जाता है। और मधुबन गाजर का उपयोग मतलब काफी सारे वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स में उपयोग में लिया जाता है और इसे डेवलप किया गया है श्री वल्लभ भाई वासरम भाई मरवा निवास के द्वारा, राइट। तो ये चीज है। नेसल पैसेज जेल एक आ गई है कोरोना वायरस को ट्रीट करने के लिए, जेल हम लोग को देखने को मिल रही है। Department of science and technology ने अप्रूव कर दिया है funding, right, department of bio sciences और बायो इंजीनियरिंग आईआईटी बॉम्बे के लिए, राइट। ये टीम जो है इसने डेवलप, ये डेवलप करेगी जेल को, राइट, जो कि नेसल पैसेज पे लगाया जा सकता है, राइट, और ये इनएक्टिवेट कर देगा जेल कोरोना वायरस को। तो ये चीज हमें देखने को मिल रही है। अब गमोसा की बात करें, देखो गमोसा एक पंछा, पंछा आप समझते हो क्या होता है, वो मतलब एक पंछा बोलते हैं ना उसको शायद मेरे ख्याल से, वो लाल कलर का गमछा जो हम लोग को देखने को मिलता है। तो गमोसा एक टावल है, ठीक है, टावल हम लोग को डेकोरेटिव कॉटन का टावल हम लोग को देखने को मिलता है गमोसा। क्वेश्चन ये बनेगा गमोसा कहाँ कहाँ का है ये, तो ये आसाम का है। आसाम के लोगों के लिए गमोसा जो है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हमें देखने को मिलता है। रेक्टेंगुलर एक क्लॉथ है, कपड़ा हम लोग को देखने को मिलता है और रेड कलर की इसकी बॉर्डर होती है तीन साइड में और रेड वुवन मोटिव्स इसके अंदर, यानी कि कुछ सिंबल्स वगैरह इसके अंदर बने रहते हैं, राइट। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है इसके सामने। अब अब थोड़ी सी बात करेंगे pre conception and pre natal diagnostic techniques act 1994 के बारे में। तो मेन पर्पस जो इस पर्टिकुलर कानून को लागू करने का है वो ये है कि use of sex selection techniques before और after conception and prevent the misuse of prenatal diagnostic techniques for sex selective abortion. तो देखो आज की डेट में काफी सारी टेक्निक्स हम लोग को देखने को मिलती हैं जिसमें पता लग जाता है कि मदर के वोम्ब जो होती है, उनका गर्भ जो होता है उसमें बच्चा जो है वो मेल है या फीमेल है। तो इस प्रकार से सेक्स सेलेक्टिव अबॉर्शन वगैरह जो होते हैं तो उसको रिड्यूस करने के लिए ये कानून हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। तो ये चीज आप बिल्कुल अच्छे से क्लियर रखिएगा अपने दिमाग में, राइट। और देखिए ये कानून जो है गाइस ये रेगुलेट करता है कि ये ऐसी जो टेक्नोलॉजीज होती हैं जैसे अल्ट्रासाउंड हो गया और ये सब एमिनोसेंटेसिस, तो ऐसी टेक्नोलॉजी जो होती है तो उन्हें रिस्ट्रिक्टेड तरीके से उपयोग उपयोग करने के लिए अलाउ किया जाता है, केस टू केस वो डिपेंड करता है। बट हाँ, मतलब इसको बिल्कुल भी जो है वो अलाउ नहीं किया जाएगा सेक्स सिलेक्शन के पर्पस के लिए, राइट। तो ये कानून जो है गाइज ये हमें देखने को मिला था कि हमारी कंट्री के अंदर जो सेक्स रेशियो जो है वो डिक्लाइन हो रहा था। अब सेक्स रेशियो का मतलब क्या होता है, हर हजार मेल चाइल्ड में कितनी फीमेल चाइल्ड जो है वो बर्थ लेती है। तो ये 972 था 1901 में और गिरकर 927 हो गया था 1991 में। तो इसलिए इस कानून को लाया गया। और देखो ये कानून जो है वो 1994 का हमें देखने को मिल रहा है और मैंने आपको बताया कि 1991 में जो था ये हमारा 927 हो गया था, 927। आप मुझे बता, बताएंगे कि आज की रेट में सेक्स रेशियो जो है वो कितना है, जरा नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताएं कि हमने कितना इंप्रूव किया है। 2011 का आंकड़ा आप बताइएगा, अभी कुछ समय बाद फिर 2021 का चलने लगेगा, अभी 2011 का बताओ। तो ये कानून जो है गाइस ये अमेंड किया गया था 2003 में, जिससे कि रेगुलेशन को इस प्रकार की टेक्नोलॉजीज के लिए और इंप्रूव किया जा सके, राइट, जो सेक्स सिलेक्शन में उपयोग में ली जाती हैं। और इसमें हमें देखने को मिलता है कि पावर दे दी गई थी सेंट्रल सुपरवाइजरी बोर्ड को और स्टेट लेवल सुपर, सुपरवाइजरी बोर्ड को, राइट, कि उनको बनाया गया और उनको पावर दी गई कि वो डिटेक्ट करें केसेस वगैरह को, टेक्नोलॉजीज वगैरह को देखें कि आज की रेट में नई नई जो टेक्नोलॉजीज आ रही हैं तो उन, उनको रोक लगाई जाए, उसको इस कानून के दायरे में लाया जाए, राइट। और जितने भी डायग्नोस्टिक लेबोरेटरीज होती हैं, सभी जेनेटिक काउंसलिंग सेंटर्स होते हैं, जेनेटिक लेबोरेटरीज होती है, जेनेटिक क्लिनिक्स होते हैं, अल्ट्रासाउंड क्लिनिक्स होते हैं, तो सभी को पालन करना पड़ता है इस कानून का। तो ये टॉपिक जो न्यूज में था वो आप लोग के लिए एग्जाम के लिए काम का नहीं है, राइट। आगे की चर्चा करते हैं अब हम लोग ऑपरेशन शील्ड की बात करते हैं। ऑपरेशन शील्ड जो है वो दिल्ली सरकार ने इस ऑपरेशन को शुरू किया। शील्ड का फुल फॉर्म है sealing, home quarantine, isolation and tracing, essential supply और लोकल सैनिटेशन और डोर टू डोर चेक्स। तो ये इसका फुल फॉर्म है, नाम से ही समझ में आ रहा है, कोरोना वायरस को कंट्रोल करने के लिए दिल्ली ने जो है ये शुरू किया था शील्ड इनिशिएटिव, याद रखिएगा दिल्ली का है। और नेबरिंग राइट्स लॉ की बात करें गाइस तो यूरोप का नया डिजिटल कॉपीराइट लॉ हमें देखने को मिल रहा है। ये इंश्योर करेगा कि न्यूज पब्लिशर जो है गाइस तो उनको कंपनसेशन मिलना चाहिए उनके काम के लिए, जो भी वेबसाइट पे, सर्च इंजन पे और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे दिखाए जाते हैं। जैसे कि आप गूगल पे देखते हैं साइड में न्यूज वगैरह आने लगती है, तो उससे किसको फायदा मिलता है? गूगल को मिलता है, बट न्यूज कंपनी को फायदा नहीं मिलता। तो ये कानून जो है वो यूरोप ने लेकर आ गई कि जितनी भी जो जन-, जनरल जो होती हैं न्यूज कंपनीज वगैरह जो होती हैं, तो उनके अगर कंटेंट, उनके अगर आर्टिकल अगर ऑनलाइन दिखाए जा रहे हैं तो उस जर्नल को या फिर उस पर्टिकुलर न्यूज पब्लिशर को जो है वो पैसे मिलने चाहिए। और फ्रांस के कंपटीशन रेगुलेटर ने रिसेंटली कहा है कि गूगल को पे करना चाहिए मीडिया ग्रुप्स को, कि मीडिया ग्रुप्स जो है वो अपने कंट-, अ, मतलब जो उनके कंटेंट, जो मैंने भी आपको बताया कि जो मीडिया के कंटेंट जो गूगल पर दिखाई देते हैं तो गूगल को जो है वो पे करना है, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिल गई थी, तो इसके बारे में एक आपको आइडिया होना चाहिए। अब देखिए बात करते हैं organisation for the prohibition of chemical weapons. Chemical weapons का उपयोग ना किया जाए इसके लिए ये ऑर्गेनाइजेशन हमें देखने को मिल रहा है। इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, इंप्लीमेंटिंग बॉडी है केमिकल वेपन कन्वेंशन की जो 1997 में लाई गई थी, ये एग्रीमेंट लाया गया था और जिस भी कंट्री ने इस एग्रीमेंट को साइन किया है वो ऑटोमेटिकली इस ऑर्गेनाइजेशन की मेंबर हमें देखने को मिलती है। ये देखता है कि पूरे दुनिया भर में से केमिकल वेपन्स को एलिमिनेट करना है, उस पर ये काम करता है। इसका हेडक्वार्टर द हेग नीदरलैंड्स में है। ऑर्गेनाइजेशन को 2013 में नोबेल पीस प्राइज से भी सम्मानित किया गया था, राइट, क्योंकि इसने सीरिया सिविल वॉर में केमिकल वेपन्स को एलिमिनेट करवाया था।
राइट। और ये टॉपिक इसका न्यूज में हम लोग को इसलिए देखने को मिल रहा है क्योंकि organisation of, uh, prohibition of chemical weapons जो हमें देखने को मिलता है, तो इसने ब्लेम किया है सीरिया को कि सीरिया ने पहली बार टॉक्सिक अटैक जो है वो 2017 में किया था, राइट। और सीरिया के प्रेसिडेंट बशर अल असद हैं, तो याद रखिएगा सीरिया के प्रेसिडेंट कौन, बशर अल असद। इनकी एयरफोर्स जो है गाइस, इसके ऊपर आरोप लगा है कि उन्होंने नर्व गैस, सेरीन और क्लोरीन 3 बार 2017 में उपयोग करी थी और इस अटैक ने मतलब हंड्रेड्स ऑफ लोगों की जान ले ली थी और काफी सारे लोग जो है वो इंजर्ड हो गए थे। और केमिकल वेपन्स का उपयोग जो है गाइस स्ट्रिक्टली प्रोहिबिट किया गया है इंटरनेशनल लॉ के तहत। केमिकल वेपन कन्वेंशन CWC के बारे में बात करें गाइस, तो कोई भी इस प्रकार के केमिकल वेपन्स को ना बनाएगा, अपने अपने पास रखेगा, ना ट्रांसफर करेगा, ना मिलिट्री पर्पस के लिए उपयोग में लिया जाएगा केमिकल वेपन्स को। तो इसको पूरी तरह से जो है वो प्रोहिबिट किया हुआ है, ना किसी को और को उकसाएगा किसी कंट्री को, राइट, कोई कंट्री की केमिकल वेपन्स का उपयोग करने के लिए। तो ये सब चीजें इसके अंदर शामिल की गई है। और देखिए पुलिस और प्राइवेट सेल्फ डिफेंस जो है वो उपयोग कर सकते हैं, इन्हें जो है वो बैन नहीं किया गया है इस तरीके से। जैसा हम देखते हैं ना कि कई बार टीयर गैस का इस्तेमाल किया जाता है दंगे को कंट्रोल करने के लिए, राइट, तो उसमें यूज किया जा सकता है। एपिडेमिक डिजीज अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस 2020 की यहाँ पर बात हो रही है। तो ओडिशा सरकार ने ये ऑर्डिनेंस जो है वो प्रोमुलगेट किया है, लेकर आई है। और ये ऑर्डिनेंस कोविड नाइनटीन के समय पर, जो कोविड नाइनटीन तेजी से फैल रहा है, तो उसके समय पर, अ, मदद करेगा। अब इसमें क्या चीज है इस अमेंडमेंट के अंदर कि एनीवन हु डिसओबे, यानी कोई भी व्यक्ति अगर डिसओबे करता है किसी भी प्रकार के रेगुलेशन को या ऑर्डर को इस कानून के तहत, तो उसको 2 साल की सजा और 10,000 रुपए का फाइन या फिर दोनों इस, इसको दिया जाएगा। जैसे कि एसेंशियल कमोडिटी में हमने देखा था कि इसका उल्लंघन करने पर 7 साल की सजा है, तो यहाँ पर ये देखो ये वाली बात एपिडेमिक डिजीज जो है उसमें 10 साल की सजा हम लोग को देखने को मिल रही है, यानी कि जो भी पालन नहीं करता है, राइट। तो अभी कभी एक और बार रिवीजन हो गया, क्योंकि रिवीजन कंटिन्यूअसली करते रहना है आप लोगों को। और ये सब जो टॉपिक्स मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, इसका तो एग्जाम से पहले एटलीस्ट आपको 2 बार इसको टू एक्स की स्पीड में सुन लेना है। और walk through mass sanitization tunnel at Ahmedabad station, तो अहमदाबाद स्टेशन पर मास सैनिटाइजेशन टनल बन गया था। नादी, नादी साइंस बेस्ड टूल है कोविड नाइनटीन पेशेंट को ट्रैक करने के लिए, याद रखिएगा। नादी जो है वो किसने बनाया, ये चीज इंपॉर्टेंट है। तो C DAC, centre for development of advance computing, इन्होंने एक डेटा साइंस बेस्ड टूल जो है वो तैयार किया, NADI, national analytical platform for dealing with intelligent tracing, tracking and containment, NADI. तो ये इसका फुल फॉर्म हमें देखने को मिल रहा है। कोविड नाइनटीन पेशेंट जो है या क्वारंटीन जो लोग हैं उनको ट्रैक करने के लिए ये टूल मदद करेगा, उनके मूवमेंट को ट्रैक करने के लिए। और ये जो टूल जो तैयार किया गया है गाइस, ये संहार के तहत तैयार की-, तैयार किया गया है, जो कि super computing, uh, super computer using artificial intelligence, machine learning, health care analytics based research, Samhar COVID nineteen, तो इसके तहत जो है वो इसे बनाया गया। और संहार प्रोजेक्ट की बात करें गाइस, तो नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन की पार्टनरशिप में ये प्रोजेक्ट हमें देखने को मिलता है। इसे स्टैब्लिश किया गया है स्टार्टअप्स के एसोसिएशन के साथ, इंडस्ट्री के एसोसिएशन के साथ, और रैपिड सुपर कंप्यूटिंग सिस्टम और रिसर्च कम्युनिटी जो है वो बिल्डअप की जा रही है इंडिया के अंदर कोरोना वायरस से लड़ने के लिए। तो ये संहार भी आप थोड़ा सा ध्यान में रखना, ठीक है।
दो नए इनोवेशन नेशनल केमिकल लेबोरेटरी के देखने को मिले, डिजिटल थर्मामीटर और oxygen enrichment unit. Mobile phone या फिर पावर बैंक जो है वो उपयोग, इसका उपयोग किया जा सकता है थर्मामीटर के लिए, यानी कि थर्मामीटर में जो पावर जो है उसके लिए आप मोबाइल फोन या फिर थर्मा उसका उपयोग कर सकते हैं पावर बैंक का। और डिजाइन जो थर्मामीटर का है गाइस, ये ओपन सोर्स के लिए अवेलेबल है, मतलब कि जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है ये इस मतलब ओपन सोर्स है, मतलब कि कोई भी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी जो है वो इस डिजाइन को अडॉप्ट करके अपनी अपना प्रोडक्ट जो है वो लॉन्च कर सकती है, राइट, पूरे इंडिया के अंदर। और कोई भी कॉपीराइट क्लेम जो है वो कोई नहीं करेगा, या फिर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स का क्लेम जो है वो कोई भी नहीं करेगा इस चीज़ के ऊपर, क्योंकि ओपन सोर्स कर दिया गया इस डिजाइन को। और ऑक्सीजन एनरिचमेंट यूनिट जो है गाइस, ये ऑक्सीजन का कॉन्सेंट्रेशन को 21 से 22% से लेकर 38 से 40% तक बढ़ाने में मदद करेगी। और ये जो ऑक्सीजन एनरिचमेंट यूनिट जो है गाइस, ये हॉलो फाइबर मेम्ब्रेन हम लोग को देखने को मिल रही है, जो कि सेपरेट करेगी और फिल्ट्रेट करेगी हवा को। अब देखिए गाइस, एक नई स्टडी के थ्रू पता लगा है कि ग्राउंड वाटर में यूरेनियम हम लोग को देखने को मिल रहा है। स्पेशली बिहार की बात करें तो गाइस सबसे ज्यादा यहाँ पर यूरेनियम का कंटेंट पानी में 80 माइक्रोग्राम यूरेनियम पर लीटर हम लोग को पानी के अंदर देखने को मिलता है, जो बिहार के अंदर है। बिहार में भी अ, सुपौल एक करके जगह है, वहां पर हमें देखने को मिल रहा है। और कहा गया कि यूरेनियम का जो कॉन्सेंट्रेशन है वो ज़्यादातर हम लोग को नॉर्थ वेस्ट और साउथ ईस्ट बैंड पर देखने को मिलता है। गंडक नदी जहाँ पे बहती है उसके ईस्ट में, और गंगा नदी के हम लोग को साउथ में देखने को मिलता है कि इस क्षेत्र पर बहुत ज़्यादा यूरेनियम है, राइट। और ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग मैक्सिमम परमिसिबल लिमिट जो होनी चाहिए यूरेनियम की वो 0.03 मिलीग्राम पर लीटर की होनी चाहिए, जो कि डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग हमें देखने को मिलती है। यूरेनियम की बात करें तो गाइज ये हम लोग को रॉक में, सॉइल में और पानी में लो लेवल पर देखने को मिलता है, ये एलिमेंट पाया जाता है। और नेचुरली भी ये धरती पर सिग्निफिकेंट क्वांटिटी में पाया जाता है, मतलब कि इतना है आप कह सकते हो कि टिन, आर्सेनिक और मॉलिडेनम जितना है तो उतना हम लोग को ये देखने को मिलता है। और गोल्ड, सिल्वर, टंगस्टन इससे ज्यादा हम लोग को ये नजर आता है यूरेनियम धरती पर। अब देखिए कोविड नाइनटीन के समय पर आर्म्ड फोर्सेस का क्या रोल हमें देखने को मिला था, तो ये चीज मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ी इंपॉर्टेंट है, उतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ये सब चीजें याद रखना। बट इसमें एक चीज इंपॉर्टेंट है कि क्या प्रोसीजर फॉलो किया जाता है कि जिस प्रोसीजर में आर्मी जो होती है या हमारी जो आर्म्ड फोर्सेस जो होती है, Indian army, Indian naval force, Indian navy जिसको हम लोग कहते हैं, और हमारी जो Indian army, air force, naval force, right, और इसके अलावा हमारी कोस्ट गार्ड, तो ये चार सर्विसेज हम लोग को आर्म फोर्सेस के अंदर देखने को मिलती है। तो इसमें क्या प्रोसीजर फॉलो करना होता है कि जिससे कि ये जो आर्म्ड फोर्सेज हैं ये सिविल एडमिनिस्ट्रेशन को मदद करती हैं, राइट। तो उस, ये इसके बारे में लिखा है armed forces 1970 regulation for the army and manual of Indian military law के अंदर जो एड टू सिविल अथॉरिटीज जो है उसमें गाइडलाइंस दी हुई है कि कैसे जो है वो आर्म्ड फोर्सेस सिविल अथॉरिटीज की या सिविल एडमिनिस्ट्रेशन की मदद करती हैं। तो सिविल एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो लोकल मिलिट्री अथॉरिटी से जो है वो रिक्वेस्ट करती है सहायता के लिए कि लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना है या एसेंशियल सर्विसेज को मेंटेन करना है या जो भी डिजास्टर रिलीफ जो होती है ना आपदा के समय पर जो हम लोग को राहत देखने को मिलती है, तो या फिर दूसरे प्रकार के असिस्टेंस के लिए आर्मी से जो है वो सिविल अथॉरिटीज जो है वो रिक्वेस्ट करती है सबसे पहले तो, और कितने अथॉरिटी को भेजना है ये डिसाइड करती है नेशनल क्राइसिस मैनेजमेंट कमेटी, जिसको कैबिनेट सेक्रेटरी हेड करते हैं। ये फाइनल अथॉरिटी होती है जो डिसाइड करती है कि कितने जो सोल्जर्स हैं, आर्म्ड फोर्स पर्सनल जो है उनको भेजना है और डिप्लॉय करना है सिविल अथॉरिटी की मदद करने के लिए। और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन जो होती है वो पूरा खर्चा उठाती है इन पर्टिकुलर डिप्लॉयमेंट का। तो ये वाली चीज़ आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए, राइट, इन जनरल। तो 13 अप्रैल 1919 को क्या घटना जो है वो घटी थी, तो आप सभी लोग जो है वो उससे वाकिफ हैं। हम लोग को जलियांवाला बाग हत्याकांड देखने को मिला था 13 अप्रैल 1919 को। हुआ क्या था कि सत्यपाल जी को और सैफुद्दीन किचलियो को, तो इनको जो है वो बंदी बना दिया गया था। रॉलेट एक्ट के तहत इनको बंद कर लिया गया था। इस कानून के तहत ब्रिटिश सरकार जो है उसके पास पावर थी कि वो किसी भी व्यक्ति को बिना ट्रायल के जो है वो अरेस्ट कर सकते हैं कितने भी दिनों के लिए। तो इन दोनों को जो है वो, ये बेसिकली दो लीडर थे जो कि इंडिपेंडेंस के लिए लड़ रहे थे, तो उनको अरेस्ट कर लिया गया था। तो उसको प्रोटेस्ट करने के लिए जो क्राउड जो था वो जलियांवाला बाग में आकर जो है वो उन्होंने प्रोटेस्ट किया, शांतिपूर्ण प्रोटेस्ट किया। बच्चे भी थे और महिलाएं भी थी उस प्रोटेस्ट में, और इवन काफी सारे लोग ऐसे भी थे जो कि उस प्रोटेस्ट का हिस्सा नहीं थे, क्योंकि यहीं पर ही पास में गोल्डन टेम्पल था। तो जो लोग विजिट करते थे गोल्डन टेम्पल में वो अक्सर इस पार्क में आकर बैठते थे, थोड़ा समय बिताते थे, राइट। तो वो उस प्रोटेस्ट का हिस्सा भी नहीं थे। बट हुआ क्या था, brigadier general Ranald Edward Harry Dyer, तो ये नाम आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है, general Ranald Edward Harry Dyer. तो इन्होंने जो है गाइस ये ऑर्डर पास किया और लगभग 90 सोल्जर्स वहां पर आए और उन्होंने फायरिंग कर दी। और बुचर ऑफ अमृतसर जो है वो इसे कहा जाता है, इस जनरल एडवर्ड हैरी डायर को, राइट। और इस घटना के लिए, और बाद में जाकर उसको जो है वो ब्रिटेन भेज दिया गया था, उसे कमांड से रिमूव कर दिया गया था। और कहा यह भी जाता है कि उसने आत्महत्या कर ली थी अपने आप को गोली मारकर। और रविंद्रनाथ टैगोर जी ने और महात्मा गांधी जी ने अपने ब्रिटिश नाइटहुड और कैसर ए हिंद को जो है वो दिया था, राइट। ब्रिटिश नाइटहुड और कैसर ए हिंद को जो है वो त्याग दिया था। और 1922 में रॉलेट एक्ट जो है वो हटा दिया गया था, निरस्त कर दिया गया था। देखो कॉमन मिनिमम रिलीफ प्रोग्राम जो है वो 500 बिलियन यूरो का कोरोना रेस्क्यू डील है, तो याद रखिएगा यूरोपियन यूनियन की डील है ये, वर्कर्स की सेफ्टी के लिए, बिजनेस और पब्लिक फाइनेंस की सेफ्टी के लिए, राइट। और साथ ही साथ रिकवरी प्लान ये हम लोग को 500 मिलियन यूरोस का देखने को मिल रहा है, राइट। तो ये चीज आप थोड़ी सी ध्यान में रखना, ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है वैसे तो, बट फिर भी ये चीज आपको पता होनी चाहिए। मेन चीज वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की हम लोग चर्चा करते हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ये यूनाइटेड नेशन की स्पेशलाइज्ड एजेंसी हमें देखने को मिलती है। कब स्टैब्लिश की गई थी? तो 7 अप्रैल 1948 को की गई थी। और ये वो दिन है जिस समय वर्ल्ड हेल्थ डे ऑब्जर्व किया जाता है। इसका हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है, आप ध्यान में रखिएगा। और इंडिया इसकी one of the founder member के तौर पर हमें देखने को मिलती है।
डब्ल्यू एच ओ किस प्रकार से गवर्न किया जाता है गाइस, तो डब्ल्यू एच ओ के अंदर वर्ल्ड हेल्थ असेंबली हमें देखने को मिलती है। तो डब्ल्यू एच ओ के जितने भी मेंबर्स होते हैं वो इस असेंबली के सदस्य होते हैं। तो ये असेंबली जो होती है वो पॉलिसीज निर्धारित करती है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की। और इसका एक एग्जीक्यूटिव बोर्ड होता है जिसमें बेसिकली एक्सपर्ट्स होते हैं जो हेल्थ केयर की फील्ड्स के हम लोग को देखने को मिलते हैं। और डब्ल्यू एच ओ की फंडिंग किस प्रकार के हो, से होती है, तो चार तरीके होते हैं। पहला तरीका, एक तो इसके जो मेंबर्स की जो फीस होती है, मेंबरशिप फीस जो होती है, उनको जो ड्यूज जो होता है, राइट, ड्यूज जो आधारित होता है ये कैलकुलेट किया जाता है उस कंट्री की पॉपुलेशन के आधार पर, उसकी वेल्थ के आधार पर, राइट, तो वो ड्यू होता है इसका, राइट, पहला चीज। दूसरा चीज वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन हमें देखने को मिलता है। तीसरा चीज, कुछ पर्टिकुलर स्पेसिफिक जो नॉन इंपॉर्टेंट चीजों के लिए या नॉन इंपॉर्टेंट जो थ्रेट्स होते हैं, खतरे होते हैं, तो उनके लिए वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन हमें देखने को मिलता है। और चौथी चीज जो हमें देखने को मिलती है ये इसमें एक और रहता है, यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को मैनेज करने के लिए इसमें पेंडेमिक इन्फ्लुएंजा प्रिपेयर्डनेस कंट्रीब्यूशन होती है। चौथे नंबर पर है, इसे 2011 में ऐड किया गया था। तो एक एक करके मैं रिपीट करवा देता हूं कि पहला जो है ये हम लोग को क्या देखने को मिलता है, ड्यूज, मेंबर्स ड्यूज, यानी कि जो फीस रहती है वो कि जो हर एक मेंबर को जो है वो देना पड़ता है, उसकी कंट्री की जो इनकम है उस पर आधारित और उसकी पॉपुलेशन के आधारित ये ड्यू जो है वो निर्धारित की जाती है। एक होता है वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन, मेंबर स्टेट अपने हिसाब से जो है वो वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं। एक होता है कोर वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन, ये लेस फंडेड एक्टिविटीज होती है ना, जैसे कि मतलब कुछ ऐसी चीजें होती है जिसमें ज्यादा फंडिंग नहीं प्राप्त हो पाती, तो उसमें ये जो है वो फंड प्रोवाइड किया जाता है और ये भी वॉलंटरी बेसिस पर होता है। और एक पीआईपी कंट्रीब्यूटर कंट्रीब्यूशन होता है जिसमें पेंडेमिक इन्फ्लुएंजा प्रिपेयर्डनेस कंट्रीब्यूशन होता है, तो मतलब जो महामारी वगैरह के लिए ये कंट्रीब्यूशन कंडक्ट किया जाता है। सबसे ज्यादा डब्ल्यू एच ओ को कौन फंड करता है? यूएसए। और यूएसए ने विचार किया था डोनाल्ड ट्रंप के टेन्योर के दौरान कि डब्ल्यू एच ओ को ये फंडिंग बंद कर देगा, क्योंकि ये डब्ल्यू एच ओ को बोलता है कि ये बायस है चाइना को लेकर, राइट। तो ये चीज है। उसके दूसरे नंबर पर हम लोग को Bill and Melinda Gates Foundation देखने को मिलता है और तीसरे नंबर पर गावी अलायंस, वैक्सीन अलायंस हमें देखने को मिलता है और फिर चौथे पांचवें पर यूके, जर्मनी। फिर उसके बाद आ जाते हैं United Nation Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, तो ये organisation World Bank, Rotary International, European Commission और इंडिया 0.48% जो है वो टोटल कंट्रीब्यूशन का मतलब वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन में कंट्रीब्यूट करती है और चाइना 0.21% मात्र कंट्रीब्यूट करती है। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। और सबसे ज्यादा पैसा जो एलोकेट किया जाता है वो पोलियो एराडिकेशन के लिए किया जाता है, राइट, पोलियो को मुक्त करने के लिए सबसे ज्यादा डब्ल्यू एच ओ पैसा लगाती है। उसके बाद फिर हेल्थ और न्यूट्रिशन सर्विसेज में पैसा लगाती है, फिर प्रिवेंटेबल डिजीज वैक्सीन के ऊपर पैसा जो है वो एलोकेट करती है। अब मार्केट इंटरवेंशन स्कीम की बात करें गाइस, तो देखो मार्केट इंटरवेंशन स्कीम में होता क्या है कि सरकार क्या करती है, सरकार जैसे कि जो प्रोड्यूसर्स वगैरह जो होते हैं, जैसे कि फार्मर्स हो गए, तो उनसे क्रॉप्स जो होती है वो खरीद लेती है, जिससे कि क्रॉप्स वगैरह में नुकसान जो है वो ना सहना पड़े इन किसानों का, किसानों को, इन प्रोड्यूसर्स को, राइट। और ये स्कीम जो है वो राज्य लागू करती है और ये इसमें जो भी नुकसान जो होता है वो राज्यों का हम लोग को देखने को मिलता है, मतलब कि जो भी कंट्रीब्यूशन जो राज्य करती है उसका 50% हमें देखने को मिलता है कि सेंटर के द्वारा जो है वो किया जाता है, क्योंकि आधे जो लॉसेज होते हैं प्रोक्योरमेंट के ऊपर, खरीदारी के ऊपर, वो स्टेट बियर करती है और उसमें उसके आधे सेंटर बियर करते हैं। और department of agriculture and cooperation जो है वो इस स्कीम को इंप्लीमेंट करती है। देखो एक है Chitra acrylosorb secretion solidification system, तो ये बेसिकली सुपर एब्जॉर्बेंट मटेरियल हमें देखने को मिलता है जिसे Shri Chitra Tirunal institute for medical science and technology के साइंटिस्ट के द्वारा डेवलप किया गया। ये मटेरियल जो है गाइस, तो ये बेसिकली सुपर एब्जॉर्बेंट मटेरियल, ये इन्फेक्टेड रेस्पिरेटरी सिक्रीशन जो होते हैं उनको एब्जॉर्ब करने, करने के लिए, यानी कि एक स्पेस को डिसइंफेक्ट करने के लिए ये हम लोग को देखने को मिल रहा है कि एब्जॉर्बेंट जो है वो डेवलप किया है, ठीक है। तो और S C T I M S T जो है ये ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट है जो कि डी एस टी के अंडर हमें department of science and technology के अंडर हमें देखने को मिलती है। पैरालंपिक्स की बात करें गाइस, तो ये इसके अंदर पैरालंपिक्स जो है वो इंटरनेशनल मल्टी स्पोर्ट्स इवेंट की एक सीरीज है जिसमें जो डिसेबिलिटी जिन, जिन एथलीट्स को होती है तो वो एथलीट्स इस पैरालंपिक्स में जो है वो भाग लेते हैं, राइट। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। और इंटरनेशनल पैरालंपिक कमेटी ने 10 डिसेबिलिटी कैटेगरी जो है वो एस्टैब्लिश की हुई है, जैसे कि impaired muscle power, impaired passive range of movement, limb deficiency, leg length difference, short stature, hypertonia, ataxia, athetosis, vision impairment और इंटेलेक्चुअल इंपेयरमेंट, राइट। तो ये चीज है। और आगे की जो current affairs का रिवीजन है हम लोग नेक्स्ट क्लास में, कल की क्लास में कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।